Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम पिछली दो कक्षाओं में हमारे एक नए अध्याय लोकतंत्र और विविधता के बारे में पढ़ रहे हैं। अब तक हमने लोकतंत्र के बारे में, विविधता के बारे में, इसके कारणों के बारे में, जो सामाजिक विभाजन होता है उनके बारे में, इसके अलावा समरूप समाज के बारे में, रोमन कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बारे में और सामाजिक विभाजन से जो राजनीति होती है उसके बारे में पढ़ा। अब हम एक नए बिंदु के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। जो हमारा सामाजिक विभाजन है उसकी जो राजनीति के जो परिणाम होते हैं उसको प्रभावित करने वाले तीन आयाम। किसके बारे में पढ़ेंगे अब हम? तीन आयाम। ये तीन आयाम क्या है? जो सामाजिक विभाजन की जो राजनीति है उसका जो परिणाम आता है वो किन तीन चीजों पे निर्भर करता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। वो उन तीन आयामों में पहला जो आयाम है हम पहले उस पे चर्चा करते हैं। और पहला आयाम है लोगों में अपनी पहचान के प्रति आग्रह। कि जो सामाजिक विभाजन की जो राजनीति है उसका जो पहला जो परिणाम है उसको तय करने वाला जो कारक, परिणाम का मतलब कि सामाजिक विभाजन की राजनीति सही होगी या गलत, वो समूह को जोड़ेगी या उसे तोड़ेगी, उसका पहला पॉइंट यहां है। क्या है? लोगों में अपनी पहचान के प्रति आग्रह। इसका मतलब क्या है कि लोग यदि अपने आप को किसी दूसरे से अलग और श्रेष्ठ मानेंगे, हम अपनी पहचान दूसरे से क्या करेंगे, श्रेष्ठ करेंगे या अलग करेंगे, तो सामंजस्य बिठाना क्या होगा, मुश्किल। जैसे कि उत्तरी आयरलैंड के लोग थे, उसमें एक वर्ग ने अपने आप को कैथोलिक मान लिया, दूसरे ने क्या मान लिया, प्रोटेस्टेंट, और उन दोनों में सामंजस्य बिठाना क्या हो गया, मुश्किल, और वहां बहुत ज्यादा क्या हुआ, कत्लेआम हुआ। यदि हम ये मान ले कि हम भी श्रेष्ठ हैं और सामने वाला भी श्रेष्ठ है, अगर हम एक स्तरीय की बजाय बहुस्तरीय पहचान बनाने की तरफ चल पड़े, यहां क्या था, अपनी पहचान का आग्रह करना बस, अगर इसके अंदर हम क्या कर लें, बहुस्तरीय पहचान के प्रति सचेत हों और हम सारी चीज किसके रूप में देखें, राष्ट्र के रूप में। किसके रूप में, राष्ट्र के। हम ये कहें कि हम भारतीय हैं, ये ना कहें हम गुजराती हैं, हम राजस्थानी हैं। तो इससे क्या होगा, समाज जुड़ेगा, टूटेगा नहीं। जैसे कि बेल्जियम के लोग, दूसरा एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, बेल्जियम के लोगों ने अपने आप को क्या माना, बेल्जियाई माना। तो वहां क्या हुआ, सामाजिक जो विभाजन की जो राजनीति है वो क्या रही, सकारात्मक रही। सेकंड जो हमारे पास आयाम आता है वो आयाम है किसी समुदाय, किसी समुदाय की मांग के प्रति राजनीतिक दलों की प्रतिक्रिया। यानी कि जो राजनीति जो होती है सामाजिक विभाजन की, उसका दूसरा जो आयाम है वो सकारात्मक करेगा कि नकारात्मक, वो है किसी समुदाय की मांग के प्रति राजनीतिक दलों की प्रतिक्रिया कैसी है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज है यहां, ये क्या है कि किसी भी समुदाय की मांग को rajnitik dal किस रूप में उठा रहे हैं। किस रूप का मतलब ये है कि किसी समुदाय की मांग अगर जायज है और वो दूसरे समुदाय को नुकसान नहीं पहुंचाती है, दूसरे समुदाय को क्या नहीं करती, नुकसान नहीं पहुंचाती है, और अगर उस मांग का rajnitik dal समर्थन कर रहे हैं तो क्या होगा, देश में विभाजन नहीं होगा, टकराव नहीं होगा। और मान लीजिए अगर rajnitik dal किसी एक समुदाय को सपोर्ट कर रहे हैं और दूसरे को क्या कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, तो उन दोनों के बीच क्या हो जाएगा, टकराव। और उसका एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, श्रीलंका। श्रीलंका में दो समुदाय थे, सिंहली भाषा बोलने वाले और तमिल भाषा बोलने वाले। सिंहलियों की संख्या वहां ज्यादा थी और तमिल बोलने वालों की संख्या क्या थी, कम। तो सत्ता पर नियंत्रण किसका था, सिंहलियों का। उन्होंने क्या किया, जबरदस्ती जो भाषा क्या बना दी, सिंहली राजकीय भाषा बना दी। क्या बना दी, राजकीय भाषा। और उन्होंने यह कह दिया जो श्रीलंका है वो तो केवल सिंहलियों के लिए है, क्षेत्र के आधार पर और बांट दिया भी ये क्षेत्र किसके लिए है, केवल सिंहलियों के लिए है, तमिलों की जो है यहां पर कोई जरूरत नहीं है। तो ये तमिल समुदाय के लिए क्या हो गया, घातक हो गया, और दोनों के बीच क्या हो गया, टकराव। और लंबे समय तक 1986 में भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने प्रयत्न करके अपनी शांति सेना भेज करके इन दोनों के बीच क्या करवाया, समझौता करवाया, और टूट से श्रीलंका बच गया, जबकि युगोस्लाविया में क्या हो गई, टूट हो गई। अब हम चर्चा करते हैं आयाम नंबर 3, और वो है सरकार का रुख।
तीसरा आयाम क्या है? सरकार का रुख, कि जो सामाजिक जो विभाजन की जो मांग है उसके ऊपर जो राजनीतिक जो दल प्रतिक्रिया करते हैं वो महत्वपूर्ण, यानी कि सरकार का फिर क्या रुख होता है। अभी तक तो हम पढ़ रहे थे rajnitik dal का, क्योंकि rajnitik dal कोई जरूरी नहीं है वो सत्ता में है। rajnitik dal तो बहुत होते हैं, क्योंकि सत्ता में तो केवल एक दल होता था। अब हम बात करते हैं उसकी दल की जो सरकार में है, तो किसका रुख हो गया? सरकार का रुख क्या है? अगर विभाजन की मांग के ऊपर सरकार प्रतिक्रिया देती है वो महत्वपूर्ण है। जैसा हमने बेल्जियम और श्रीलंका में देखा, बेल्जियम में तो सरकार का रुख क्या था? सभी समुदायों को, बेल्जियम में क्या था सरकार का रुख? सारे समुदायों को सत्ता में हिस्सेदारी दे दी, तो टकराव नहीं हुआ। बेल्जियम वालों ने क्या किया? सामुदायिक आधार पर सत्ता का विभाजन कर दिया और सारे समुदायों को सत्ता में शामिल कर लिया, तो वहां क्या नहीं हुआ? हिंसा नहीं हुई और टकराव नहीं हुआ और देश के अंदर खून खराबा नहीं हुआ। वापिस हम कहां आ जाते हैं? दूसरा हमारे पास कौन आता है? दूसरा हम लेके चलते हैं यहां पर श्रीलंका को। किसको ले लेते हैं अब? श्रीलंका को। अब श्रीलंका की सरकार ने क्या किया? उसने कह दिया श्रीलंका किसके लिए है? केवल श्रीलंका केवल सिंहलियों के लिए है। किसके लिए है? सिंहलियों के लिए। तो इससे क्या होगा? दूसरा वर्ग सरकार के क्या हो जाएगा? विरोध में हो जाएगा। जो अल्पसंख्यक समुदाय है वो क्या करेगा? विरोध में हो जाएगा और वो सामाजिक विभाजन मुल्क के लिए क्या बन जाएगा? खतरा बन जाएगा। तो इस प्रकार ये तीन आयाम जो है ये तय करते हैं जो देश की जो राजनीति है उसके अंदर जो rajnitik dal है, जो राजनीति सामाजिक विभाजन से प्रेरित होती है, वो किस प्रकार जो है नुकसान कर सकती है। तो इसलिए सरकार का ये फर्ज है, राजनीतिक पार्टियों का ये फर्ज है और लोगों का भी ये फर्ज है कि वो हर वर्ग के प्रति क्या रहे, सकारात्मक रहे। जो लोग खुद को उपेक्षित और वंचित महसूस करते हैं, भेदभाव का शिकार होते हैं, तो वो लोग अन्याय के लिए क्या करेंगे? संघर्ष करेंगे और उसके लिए जो है लोकतांत्रिक रास्ता वो लोग इख्तियार करेंगे। वो लोग शांतिपूर्वक ढंग से अपनी मांगों को उठाएंगे, चुनाव के माध्यम से दबाव बनाएंगे और अपने समाधान का वो लोग क्या करेंगे? प्रयास करेंगे। और कई बार सामाजिक असमानता इतनी ज़्यादा गैर बराबरी वाली और अन्याय वाली होती है कि उनको स्वीकार नहीं किया जा सकता, जैसे श्रीलंका के अंदर हुआ था। तमिलों ने सिंहलियों की उस बात को स्वीकार नहीं किया, क्यों? क्योंकि वो अन्याय वाली थी और उसके खिलाफ वो क्या करेंगे? संघर्ष करेंगे। और वो संघर्ष किसका रूप लेगा? हिंसा का। किसका रूप लेगा? हिंसा का रास्ता आपने देखा।
तो इसलिए शासन के खिलाफ वो खड़ा हो जाएगा। और इतिहास हमें यही बात बताता है कि ऐसी तमाम जो गड़बड़ियां होती हैं उसकी पहचान करने और विविधता को समाहित करने का एकमात्र रास्ता है, वो है केवल मात्र लोकतंत्र। और इस पाठ में हमने यही चीज़ समझी है कि किस प्रकार लोकतंत्र जो विविधता होती है उसमें सामंजस्य बिठाने का प्रयत्न करता है। इसी के साथ हमारे इस पाठ का समापन होता है। अब हम इस पाठ के प्रश्न उत्तरों को समझेंगे। तो सबसे पहला ही हमारा प्रश्न जो अभी हमने पूरा किया है कि सामाजिक विभाजन की राजनीति के परिणाम तय करने वाले तीन कारकों पे चर्चा कीजिए। हमने अभी विस्तार से इसके ऊपर चर्चा की है। तीन आयाम थे लोगों में अपनी पहचान के प्रति आग्रह करना, दूसरा किसी समुदाय की मांग के प्रति राजनीतिक दलों की प्रतिक्रिया, और तीसरा हमारे पास था सरकार का रुख। सेकंड हमारा जो प्रश्न आता है वो है सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजन का रूप लेते हैं। जब ये हमारा पाठ स्टार्ट हुआ था तभी हमने बताया था। पहली बात थी आर्थिक विषमता। किस आधार पर लेंगे आर्थिक विषमता? क्यों लेंगे? क्योंकि अमीर और गरीब भेद हो जाएगा। दूसरा क्या होगा? भेदभाव अगर किया जाए किसी के साथ, जैसे किसके साथ हुआ था, श्वेत और अश्वेत के लोग के बीच। हमने जॉन कार्लोस और टॉमी स्मिथ के बारे में पढ़ा। उसके बाद है तीसरी बात, भेदभाव क्या होगा? विशिष्ट पहचान बनाने की बात करें हम, हम अपनी ही विशिष्ट क्या बनाए, पहचान बनाए। क्योंकि कई बार सामाजिक जो असमानताएं होती है वो कई समूहों में मौजूद होती है, फिर भी क्या होता है एक समुदाय के जो लोग हैं वो दूसरे समूहों से अपनी पहचान जो है अलग नहीं बना पाते हैं, तो एक मुद्दे पर एक जैसे होते हैं। और चौथा होता है लोगों का एक देश से दूसरे देश में क्या हो जाना, विस्थापन। जैसे पाकिस्तान के लोग भारत में आए और भारत के लोग कहाँ चले गए थे, पाकिस्तान में गए थे। तो ये भी विभाजन का क्या ले लेता है, रूप ले लेता है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है नंबर तीन कि सामाजिक विभाजन किस तरह राजनीति को प्रभावित करते हैं। तो मैंने आपको अभी बताया था कि राजनीति और सामाजिक विभाजन का अगर हम मेल करें तो बड़ा खतरनाक और विस्फोट होता है, और अगर ये प्रतिद्वंद्विता ज्यादा हो तो समाज फूट का शिकार हो जाता है और भारत दो भागों में इसी कारण बट गया, देश विखंडन में चला गया। उसके एग्जाम्पल हमने देखे थे कि किस प्रकार उत्तरी आयरलैंड ग्रेट ब्रिटेन का हिस्सा है और वहां की आबादी ईसाई है, उसमें दो प्रमुख धर्मों के लोग रहते हैं जो कैथोलिक और प्रोटेस्टेंटों में बटे हैं। तिरपन प्रतिशत तो वहां प्रोटेस्टेंट थे और चवालीस प्रतिशत कौन थे, कैथोलिक थे। तो अलग अलग गणराज्यों मिलाना, कैथोलिक तो कहाँ मिलाना चाहते थे, आयरलैंड में गणराज्य में, जबकि प्रोटेस्टेंट क्या चाहते हैं, ग्रेट ब्रिटेन में। लेकिन उन्होंने तो विभाजन को क्या कर लिया, आपसी सामंजस्यता से बैठा लिया, तो टुकड़े नहीं हुए, जबकि युगोस्लाविया नहीं कर पाया। नेक्स्ट है हमारे पास खालिस्तान। सामाजिक अंतर गहरे सामाजिक विभाजन और तनाव की स्थिति पैदा करते हैं। तो कौन से, जब सामाजिक विभिन्नताएं, जब सामाजिक विभिन्नताएं विभिन्नताएं एक दूसरे से गुथेंगी, एक दूसरे से क्या होंगी, गुथेगी। तो सामाजिक अंतर गहरे सामाजिक विभाजन और तनाव की स्थिति को क्या कर देते हैं, पैदा करते हैं। और दूसरा हमारे पास क्या है, सामाजिक अंतर सामान्य तौर पर टकराव की स्थिति तक नहीं जाते। कब नहीं जाएंगे, जब सामाजिक विभिन्नताएं एक साथ कई समूहों में होंगी। एक साथ क्या होंगी, कई समूहों में होंगी। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास आता है कि सामाजिक विभाजन को संभालने के संदर्भ में कौन सा बयान लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता। तो कौन सा नहीं होता, यह एक बिल्कुल आसान दिया गया है कि जो लोकतंत्र है वो सामाजिक विभाजन के आधार पर किसकी ओर लेकर के जाता है, विखंडन की ओर। कोई जरूरी नहीं है ये। लोकतंत्र सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज को किसकी ओर लेके जाता है, विखंडन की ओर लेके जाता है। ये लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता, बाकी तीनों होते हैं। शिकायतें कर सकते हैं हम शांतिपूर्ण ढंग से, सामाजिक विभाजन की छाया राजनीति पे भी जरूर पड़ेगी, और लोकतंत्र सामाजिक विभाजन का क्या है, हल निकालने का तरीका है। उसके बाद नंबर छह है, निम्नलिखित तीन बयानों पर विचार करें। पहला, जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं वहां सामाजिक विभाजन होता है। दूसरा है, यह संभव है एक व्यक्ति की कई पहचान हो। तीसरा है, सिर्फ भारत जैसे बड़े देश में ही सामाजिक विभाजन होते हैं। तो पहले की अगर हम बात करें, जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं वहां सामाजिक विभाजन होता है, तो ए, ब और स, या फिर ए और ब, या फिर ब और स, या सिर्फ स। तो यहां क्या आएगा, ए और ब आएगा, क्योंकि यह संभव है एक व्यक्ति की कई पहचान हो सकती है, वो धर्म अलग हो सकता है, उसका कर्म अलग हो सकता है। और दूसरा क्या है, जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराएंगे वहां पर सामाजिक विभाजन जरूर होगा। ये सह नहीं आएगा, सिर्फ भारत जैसे कोई जरूरी नहीं है, छोटे देशों में भी हो जाता है। उत्तरी आयरलैंड में हुआ छोटा देश है, श्रीलंका में हुआ छोटा देश है, तो ये नहीं आएगा, ये कट जाएगा। ए और क्या आ जाएगा, ब है इसका आंसर। नेक्स्ट आता है हमारे पास कि निम्नलिखित बयानों को तार्किक रूप क्रम से लगाना है, जो तर्क हमें देता है कि सामाजिक विभाजन की सारी राजनीतिक अभिव्यक्तियां खतरनाक ही हो, जरूरी नहीं है। तो सबसे दूसरा है, हर देश में किसी न किसी तरह के सामाजिक विभाजन रहते हैं। तीसरा है, rajnitik dal सामाजिक विभाजनों के आधार पर राजनीतिक समर्थन जुटाने का प्रयास करते हैं। और चौथा है, कुछ सामाजिक अंतर सामाजिक विभाजनों का रूप लेते हैं। तो सबसे पहला ये आएगा कि पहले जो सामाजिक अंतर है वो किसका रूप लेगा, सामाजिक विभाजन का। किसका रूप लेगा, सामाजिक विभाजन का। द. फिर देखो, हर देश में किसी न किसी तरीके के सामाजिक विभाजन होते हैं, ये आएगा फिर ब। उसके बाद में फिर नेक्स्ट देखेंगे हम तो फिर आ जाएगा स कि राजनीतिक जो दल होते हैं वो सामाजिक विभाजन के आधार पर राजनीतिक समर्थन जुटाएंगे। और फिर अंतिम आ जाएगा सामाजिक विभाजन की सारी राजनीतिक अभिव्यक्तियां खतरनाक ही हो, ये जरूरी नहीं है।
उसके बाद में हमारे पास नंबर आठ प्रश्न है, निम्नलिखित में किस देश को धार्मिक और जातीय आधार पर विखंडन का सामना करना पड़ा? तो एक ही था, महत्वपूर्ण तो कौन था? युगोस्लाविया। उसके बाद में नंबर नौ है, ये मार्टिन लूथर जून किंग जूनियर, उसका एक यहाँ वक्तव्य दिया है, मेरा ये सपना था, ये वो उस भाषण के कुछ अंश यहाँ पर दिए, उसको आप किस संबंध में देख सकते हैं। तो वो ये चाहता था कैथोलिक और यहूदियों के बीच और प्रोटेस्टेंटों को क्या किया जाए, एक समान किया जाए। इसी के साथ हमारे इस पाठ को हम आज समाप्त कर रहे हैं। इसके सभी अभ्यास के प्रश्नों को आप अच्छे से लर्न करेंगे और अपनी नोटबुक में लिखेंगे। Thank you.